दोस्तों, इंडिया में आपको इंडियन करेंसी को दूसरे करेंसी में कन्वर्ट करवाना है। फॉर एग्जांपल, यदि आपको थाई भात चाहिए, इस वक्त मेरे पास कुछ थाई भाट्स हैं और कुछ यूरोस हैं, मेरे पास कुछ डॉलर्स थे जो कि मैंने खर्च कर डाले। वहीं बता दूं दोस्तों कि यदि आपको इंडिया में अलग करेंसी चाहिए तो कैसे मिल सकता है। उसके लिए दोस्तों आपको मनी एक्सचेंज पे जाना पड़ेगा या फिर लोकल ट्रैवल एजेंट से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। एयरपोर्ट पे मिल जाएगा या फिर बैंक्स में ईजी आपका कैश हो जाएगा, ईजी आप अदर फॉरेन करेंसीज ले सकते हो। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली कि उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यदि आपको दुनिया के किसी भी कोने की करेंसी आपको इंडिया में चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर देश होते हैं और जहां हमें मनी एक्सचेंज जैसी प्रॉब्लम्स फेस करने को होते हैं, तो बेहतर है कि आप इंडिया से ही मनी को एक्सचेंज करवा करके दुनिया के किसी भी कोने में जाओ, बेहतर होगा। तो आप कन्वर्ट करवा सकते हो। उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। यदि आप लोकल ट्रैवल एजेंट्स के पास, एयरपोर्ट के पास, बैंक्स के पास जाते हो या फिर ऑनलाइन एक्सचेंज करवाते हो तो डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी रखने होंगे, जैसे कि आपका एयर टिकट, रिटर्न टिकट या और आपका visa, specially most importantly visa required होगा, आपका पैन कार्ड लगेगा और पासपोर्ट लगेगा। इन सारी चीज़ों की आप यदि कॉपीज दे देते हो तो आप ईज़िली घर बैठे भी आप करेंसी मंगवा सकते हो या फिर लोकल ट्रैवल एजेंट्स के पास जा कर के। बट मैं प्रेफर करूंगा कि आप लोकल ट्रैवल एजेंट्स से ही करवाओ, क्योंकि वो आपको बढ़िया रेट दे सकते हैं, वो आपको सही रेट देंगे और उनके साथ आप बैठ करके मोल भाव भी कर पाओगे कि भाई इतना नहीं इतना रेट लगा लो, तो आप वहाँ आप इजीली बैठ करके मोल भाव करोगे और जो बेस्ट रेट्स होंगे उस डेट तक वो बेस्ट रेट्स ही आपको लोकल ट्रैवल एजेंट्स देंगे। मैंने भी लोकल ट्रैवल एजेंट्स से ही एक्सचेंज करवाया था यहाँ आने से पहले, तो बेहतर होगा। और डॉक्यूमेंट्स आप लेकर के जाओ, डॉक्यूमेंट्स पहले से रेडी रखो। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि वीज़ा ऑन अराइवल है उस कंट्री का, तो मैं आपको बता दूं कि जिस देश का वीज़ा ऑन अराइवल है तो वहाँ आपको वीज़ा ऑन अराइवल फॉर्म पर साइन करवाएंगे और कुछ डॉक्यूमेंटेशन का काम होगा, आपका सारा डॉक्यूमेंट्स लेंगे, 2-3 जगह सिग्नेचर करवाएंगे, फिर वो आपको पैसे दे देंगे, आपसे पैसे ले लेंगे, आपको एक्सचेंज करके जो रेट चल रहा होगा दे देंगे। बहुत इजी प्रोसेस होता है, कोई घबराने, डरने या परेशान होने वाली बात नहीं है। बट आपके डॉक्यूमेंट्स सही होने चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स क्या लगेगा हमने आपको बता दिया है।